नमस्कार, Digital Bhoomi में आज की बुलेटिन के साथ मैं पायल आपका स्वागत करती हूं। Rohtak से दिल्ली जाने वाले डेली पैसेंजर्स के लिए खुशखबरी, आठ अगस्त से Hisar New Delhi intercity express train फिर से दौड़ेगी पटरी पर। कल सुबह सात बजकर उनचास मिनट पर सांसद doctor Arvind Sharma railway station पर हरी झंडी दिखाकर दिल्ली के लिए रवाना करेंगे। आज Rohtak में डॉक्टर अरविंद शर्मा द्वारा Rohtak निगम व प्रशासन की मीटिंग रखी गई, जिसके दौरान शहर में हुई सीवरेज ब्लॉकेज, जल भराव व पीने के पानी की समस्याओं के मुद्दे पर बातचीत हुई।
जो कॉन्ट्रैक्टर है, कहीं ना कहीं कोई ना कोई तालमेल जो है गड़बड़ा रहा है, तो वो कॉन्ट्रैक्टर को प्रशासन, डी सी, ए डी सी, हमारे कमिश्नर साहब वो बातचीत करके उसका जो जो समस्याएं हैं, क्योंकि कई जगह ऐसी बात आई है कि भाई सीवर की समस्या है, कहीं पानी लॉगिंग हो गया है बारिश की वजह से, तो उसका समाधान निकलेगा।
Rohtak में पाँच अगस्त वीरवार को गांधी कैंप से जय चंडी माता मंदिर से एक चोर ने शीशा तोड़ गुल्लक से पंद्रह हजार रूपए चुरा लिए। सी सी टी वी फुटेज के आधार पर पुलिस ने जांच शुरू कर दी। H D F C bank के ग्राहक ध्यान दें कि आज शाम छह बजे से कल रात दस बजे तक ग्राहक कुछ ग्राहक कुछ ऑनलाइन सेवाओं का लाभ नहीं उठा पाएंगे, जैसे नेट बैंकिंग और मोबाइल बैंकिंग ऐप पर क्रेडिट कार्ड स्टेटमेंट ना तो देख पाएंगे और ना ही इसे डाउनलोड कर पाएंगे। हरियाणा के करनाल जिले के गांव नगला मेगा में शुक्रवार को करंट लगने से युवक की मौत हो गई। हादसा उस वक्त हुआ जब कुछ लोग महाशिवरात्रि पर शहर में शोभा यात्रा निकाल रहे थे। इस दौरान डी जे की गाड़ी में खड़े होकर डांस कर रहे युवक का हाथ बिजली की तार से टकरा गया और करंट लगने से वहीं युवक की मृत्यु हो गई। उस युवक के अलावा करंट की वजह से चार अन्य लोग भी घायल हो गए। आज मोहाली में कुछ बदमाशों ने यूथ अकाली दल के नेता विक्की मिड्डूखेड़ा की दिन दहाड़े गोली मारकर हत्या कर दी। बताया जा रहा है कि बदमाशों ने विक्की मिड्डूखेड़ा पर अनगिनत फायरिंग की, जिससे मौके पर ही उनकी मौत हो गई। भारतीय किसान यूनियन के राष्ट्रीय प्रवक्ता राकेश टिकैत ने भाजपा सरकार पर हमला बोलते हुए एक बड़ा बयान दिया है। उनका कहना है कि एम एस पी के नाम पर किसानों के साथ धोखा हुआ है। उन्होंने यह भी कहा, जल्द ही वह एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इस मामले का खुलासा करेंगे।
किसानों की चाप सुनाई नहीं दी है। लखनऊ में और पूरे उसमें पूरे प्रदेश भर में यहाँ पे फसलों की खरीद यहाँ पे नहीं हो रही। बहुत बड़ा घोटाला है। अकेला रामपुर जिला, क्या हमने घोटाला सरकार को दिया है, सी बी आई की उसकी मांग करते हैं। दो सौ करोड़ रुपए से ज्यादा का घोटाला अकेले जिले में है।
बॉम्बे हाईकोर्ट ने बिजनेसमैन और अभिनेत्री शिल्पा शेट्टी के पति राज कुंद्रा और रेयान की याचिकाओं को खारिज कर दिया है। आपको बता दें, इस याचिका में राज कुंद्रा ने जमानत को लेकर मजिस्ट्रेट कोर्ट के फैसले को चुनौती दी थी और तत्काल रिहाई की मांग भी की थी। तमिलनाडु से छह सौ किसानों का बड़ा जत्था किसान सभा के नेतृत्व में कृषि कानून के खिलाफ किसान आंदोलन में सिंधु बॉर्डर पर पहुंचा। लखनऊ के बाद अब पानीपत में एक महिला द्वारा युवकों को बीच रोड पर बहुत बुरी तरह से पीटने का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें युवकों को पीटने का कारण अभी तक पता नहीं चल पाया है।
Rohtak में चार अगस्त की रात ग्यारह बजकर तीस मिनट पर रेलवे यार्ड में कोयले से लदी मालगाड़ी का एक रैक पटरी से उतर गया। जांच के लिए शुक्रवार सुबह साढ़े नौ बजे दिल्ली से आई अफसरों की टीम ने पांच घंटे तक डिरेलमेंट की वजह तलाशी, लेकिन डिरेलमेंट की वजह का पता नहीं चल सका। आपको बता दें, पहले भी इसी स्थान पर चार सालों में करीब पाँच से छह बार मालगाड़ी के पहिए पटरी से उतर चुके हैं। इसी के साथ हम आपसे विदा लेते हैं। देश, राज्य व शहरों की खबरें जानने के लिए जुड़े रहें Digital Bhoomi के साथ। धन्यवाद।